आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttar Pradesh subordinate service selection commission UPSSSC की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके exam pattern and selection procedure के बारे में। तो फ्रेंड्स, यूपीएसएससी द्वारा जो नोटिफिकेशन यहाँ पर इनवाइट की गई है ये आपके राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा के लिए है, जिसका फ्रेंड्स ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है यूपीएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। साथ में डिटेल्स आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएंगी। अगर फ्रेंड्स यहाँ पर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली जो भी अपडेट्स हैं वो आपको लगातार मिल सके। बात करेंगे अब इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स ये उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ की विज्ञापन संख्या zero one slash two thousand twenty two है, जो कि राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा जीरो टू रहेगी। ऑनलाइन आवेदन जमा कराने की जो तिथि है वो सात जनवरी दो हज़ार बाईस है। ऑनलाइन आवेदन या शुल्क जमा करने की या आवेदन सबमिट करने की जो लास्ट डेट है वो अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस रहेगी। आवेदन में संशोधन की जो अंतिम तिथि है वो चार फरवरी दो हज़ार बाईस आपकी रहने वाली है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको इसके रिलेटेड आपको जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों की जो शॉर्ट लिस्टिंग है उनके प्रीमी एग्जाम टेस्ट पीईटी 2021 के स्कोर के आधार पर की जाएगी और इस परीक्षा में प्रतिभाग हेतु केवल वही अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो कि फ्रेंड्स पीईटी 2021 में सम्मिलित हुए हैं और उन्हें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड जारी किया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वही कैंडिडेट एप्लीकेबल होंगे जिन्होंने पीईटी 2021 अपेयर हुआ है और उसके साथ साथ उन्होंने के पास स्कोर कार्ड भी है, तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। आवेदन की प्रक्रिया क्या रहेगी तो उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स यूपीएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। साथ में जब आप यहाँ पर फॉर्म को फिल करेंगे तो आप अपनी पर्सनल डिटेल्स के साथ या फिर ओटीपी के माध्यम से अपने जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको आप वेरीफाई कर सकते हैं और उसके बाद ही आप जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका स्टार्ट होगा, जिसमें आपकी जो डिटेल्स हैं वो आपको ऑटोमेटिक शो होंगी और उसके बाद ही फ्रेंड्स आपका जो फॉर्म है वो आप आवेदन कर पाएंगे। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर ऑटोमेटिक आपका यहाँ पर होगा। जो आपने पहले फॉर्म फिल किया होगा पीईटी का, तो उसमें जो आपने डिटेल्स दी होंगी, अपलोड किया होगा, वही आपके ऑटोमेटिक आपको शो होगा। इसके बाद फ्रेंड्स डिक्लेरेशन है और उसके बाद आपको फीस पे करनी है। फीस आप ऑनलाइन या ई चालान के माध्यम से जमा करवा सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स जो फीस है वो कितनी कितनी रहेगी, तो यहाँ पर देखिए जो फीस है वो टोटल आपके पच्चीस रुपये रहने वाली है, चाहे आप जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, एससी एसटी कैंडिडेट हैं या पीएच कैंडिडेट हैं, आपको पच्चीस रुपये फीस यहाँ पर पे करनी होगी। तो सभी कैंडिडेट के लिए पच्चीस रुपये फीस है। और इसके अलावा फ्रेंड्स फीस आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग या फिर एसबीआई के ई चालान के माध्यम से कर सकते हैं।
इसमें फ्रेंड्स आपसे कहा गया है मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा फीस या शुल्क का भुगतान केवल मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्टेड किए गए अभ्यर्थी द्वारा ही अलग से किया जाना होगा। तो ये चीज आपको यहाँ पर क्लियर कही गई है। इसके बाद आप फॉर्म का प्रिंट आउट लेंगे, आपका फॉर्म यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आवेदन पत्र में संशोधन आप करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके लिए आपको फ्रेंड्स ओटीपी वेरीफाई करनी होगी जिससे आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। अब यहाँ पर दी गई है वैकेंसीज की डिटेल। तो सबसे पहले है पदनाम। पदनाम है फ्रेंड्स आपका लेखपाल। यहाँ पर जो वेतन बैंड या वेतनमान है वो 5200 से 20200 रहेगा, जो कि ग्रेड वेतन आपका 2000 रुपये रहता है। आयु जो है वो आपकी 18 से 40 साल रहेगी, जिसमें फ्रेंड्स जनरल कैंडिडेट के लिए 3271 पोस्ट है, आपके यहाँ पर अनुसूचित जाति के लिए 1690 पोस्ट है, एसटी के लिए एक सौ बावन पोस्ट है, आपका यहाँ पर अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए इक्कीस सौ चौहत्तर पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ अट्ठानवे, तो टोटल यहाँ पर आठ हज़ार पिचासी पोस्ट आपकी यहाँ पर रहती है। तो आठ हज़ार पिचासी पदों के लिए लेखपाल की भर्ती यहाँ पर जारी कर दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है उक्त रिक्त पद के लिए केवल एक ही आवेदन आपको यहाँ पर करना है और आवेदन करने से पहले आपकी जो योग्यता है उसको आप चेक कर लें। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर जो पदों की संख्या है वो आपको यहाँ पर दी गई है, जो कि क्षितिज आरक्षण की श्रेणी के अंतर्गत आती है, वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं और उससे रिलेटेड कुछ गाइडलाइन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद बात करते हैं योग्यता की। तो यहाँ पर देखिए जो योग्यता है लेखपाल की वैकेंसी के लिए, तो अभ्यर्थी को माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना जरूरी है। और अगर आप अधिमानी अर्हता की बात करें तो अगर आपने यहाँ पर प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की है या राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र आपके पास है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। मेनली यहाँ पर फ्रेंड्स इंटरमीडिएट पास आउट होना आपका जरूरी है अप्लाई करने के लिए। इसके बाद है एज लिमिट। तो एज लिमिट फ्रेंड्स जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया 18 वर्ष की आयु आपने प्राप्त कर ली हो और 40 वर्ष तक आपकी यहाँ पर मैक्सिमम एज रहेगी। इसके अलावा रिजर्व कैंडिडेट को यहाँ पर जो छूट मिलती है वो आपको मिल जाती है और ये पहली जुलाई को आपकी ये एज जो है काउंट होने वाली है। इसके बाद आप इंस्ट्रक्शंस को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आरक्षण सिर्फ उत्तर प्रदेश के निवासियों को ही यहाँ पर मिलता है। चयन आपका कैसे होगा, तो लिखित परीक्षा के माध्यम से यहाँ पर आपका चयन होने वाला है। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है लेखपाल के रिक्त पदों पर चयन हेतु जो लिखित परीक्षा की परीक्षा योजना है एवं पाठ्यक्रम है वो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिया गया है, जिसे प्रश्नों की संख्या होगी हंड्रेड, समावधि है दो घंटे की और इसमें आपके जो प्रश्न होंगे वो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप होने वाले हैं। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का आपका यहाँ पर होगा। इसके बाद आपको दी गई है परीक्षा योजना मतलब एग्जाम पैटर्न। तो सबसे पहले सामान्य हिंदी के पच्चीस क्वेश्चन होंगे पच्चीस मार्क्स के। इसके बाद गणित के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के, सामान्य ज्ञान के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के और आपके जो ग्राम्य समाज एवं विकास है उससे रिलेटेड पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के। टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के आपके रहने वाले हैं। ओवरऑल आपको दो घंटे का समय मिलेगा, मतलब एक सौ बीस मिनट का समय आपको यहाँ पर दिया जाएगा।
इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ की भी रहने वाली है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिया गया है यूपीएसएससी लोक जो आपके लेखपाल की वैकेंसी है इसका सिलेबस। तो यहाँ पर देखिए सामान्य हिंदी में आपके जो टॉपिक है जैसे समास, पर्यायवाची, विलोम, तत्सम तद्भव, संधियां, वाक्यों के लिए एक शब्द निर्माण, लोकोक्तियां, मुहावरे, वाक्य संशोधन, लिंग, वचन, कारक, काल, वर्तनी, तो आपके यहाँ पर इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। गणित में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको कुछ टॉपिक दिए गए हैं जैसे अंक गणित एवं सांख्यिकी, इसके अलावा बीज गणित और इसके अलावा रेखा गणित, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके यहाँ पर पूछे जाएंगे। सामान्य ज्ञान में आपके यहाँ पर सामान्य विज्ञान, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सामयिक घटनाएं, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन या भारतीय राज्य व्यवस्था या उसकी अर्थव्यवस्था, विश्व भूगोल, जनसंख्या, सामान्य विज्ञान के प्रश्न, दैनिक अनुभव के प्रश्न से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो आपको इसका भी यहाँ पर टॉपिक दिया गया है। और ग्राम समाज एवं विकास में भी फ्रेंड्स इसके विकास कार्यक्रम, विकास योजनाएं, प्रबंधन, इसके अलावा शोध प्रणालियां, स्वास्थ्य योजनाएं, विकास, सामाजिक विकास, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो आपको यहाँ पर टॉपिक भी दिया गया है, एग्जाम पैटर्न भी प्रोवाइड किया गया है, साथ में इसका जो सिलेबस है वो भी आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण आपको अनुदेश दिए गए हैं, जैसे उत्तर प्रदेश के आरक्षित श्रेणी के सभी अभ्यर्थी आवेदन में अपनी श्रेणी अवश्य अंकित करें। एक से अधिक आरक्षित श्रेणी के दौरान करने में केवल एक ही छूट आपको यहाँ पर मिल पाएगी। उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी को ही आरक्षण का लाभ यहाँ पर मिलता है। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर जनरल में ही काउंट किया जाता है। ये चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर होनी चाहिए। साथ में फ्रेंड्स जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसमें आपको हाई स्कूल उसके समकक्ष उत्तीर्ण परीक्षा के प्रमाण पत्र में जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसके अकॉर्डिंग ही आपका जो एज है वो आपका माना जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप डिटेल्स को चेकआउट कर लें। आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यूपीएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से आपको इसकी जो डिटेल्स हैं वो मिल जाएंगी, या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉब रास्ता डॉट कॉम पर, वहां पर भी आपको इससे रिलेटेड जानकारी देखने को मिल जाती है। तो आप यहाँ पर एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, ten plus two pass out हैं और आपने पीईटी 2021 के स्कोर कार्ड आपके पास है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सात जनवरी 2022 से अट्ठाईस जनवरी 2022 तक आपका लिंक एक्टिवेट रहेगा। तो जो ये नोटिफिकेशन है ये जारी हो चुकी है। आशा करता हूं आपको हमारी अपडेट पसंद आई होगी। तो friends like, subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.